दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पोएम को डिस्कस करेंगे जिसका नाम है ENTERPRISE। इस पोएम को लिखा था Nissim Ezekiel ने। पहले एक वीडियो बना चुका हूं, लेकिन दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको इस पोएम का मेन आइडिया समझाऊंगा लाइन बाय लाइन एनालिसिस के साथ में। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
आपने अक्सर अपने आसपास लोगों को बोलते हुए सुना होगा कि सफ़र खूबसूरत है मंजिल से भी, कि अंदाज़ अलग है मेरे सोचने का, सबको मंजिल का शौक़ है मुझे सफ़र का। इस बात में खरी सच्चाई है कि वाकई जर्नी का अपना मज़ा होता है। एक राइटर हैं Nissim Ezekiel, उनकी एक कविता है ENTERPRISE, उसके अंदर बड़ी गहराई से इस बात को बयां किया है उन्होंने। इस कविता को समझाने से पहले मुझे ये शब्द जो है ENTERPRISE, इसका मतलब क्या होता है ये समझाने दीजिए। जब कोई इंसान या इंसानों का एक ग्रुप मिलकर साथ में कोई बिज़नेस शुरू करता है तो उसे हम ENTERPRISE कहते हैं। और उसे शुरू करते वक्त सभी के दिलों में एक जोश होता है, कुछ कर गुजरने का जज्बा होता है। कुछ भी नया शुरू करने के लिए बोल्ड डिसीजंस की ज़रूरत होती है ना। मतलब एक ENTERPRISE शुरू करने का मतलब होता है कोई पिलग्रिमेज शुरू करना, कोई तीर्थ यात्रा जो बहुत पवित्र होती है उसे शुरू करना। इसलिए वो कविता की शुरुआती लाइन में कहते हैं, it started as a pilgrimage. मतलब हमारी ये जर्नी, पोएट और उसके साथी दोस्तों की जर्नी एक ENTERPRISE की तरह शुरू हुई थी, साथ में एक दूसरे के साथ एक पिलग्रिमेज जैसे शुरू होती है ना, एक तीर्थ यात्रा, वैसे ही। Exalting minds and making all burden light. जब ये जर्नी शुरू होती है तो सबके दिमाग फ्री होते हैं, मतलब किसी को ये नहीं पता होता कि रास्ते में क्या-क्या प्रॉब्लम्स आएंगी, शारीरिक हो या मानसिक हो। बस ऐसा ही होता है कि जब आप कुछ नया शुरू करते हो तो एक्साइटमेंट सब में एक ही लेवल की होती है कि चलिए शुरू करते हैं, मज़ा आएगा। लेकिन उस जर्नी की वास्तविकताओं से कोई भी रूबरू नहीं होता। कहने का मतलब ये फर्स्ट स्टेज होती है हमारी लाइफ में भी, जब हम बच्चे होते हैं तय करते हैं कि अपनी ज़िंदगी में ये करेंगे वो करेंगे, और फिर आती है second stage, the second stage, जिस स्टेज में हमको पहली बार यानी पिलग्रिम्स को सामना करना होता है असल प्रॉब्लम्स का। यानी फिर हमारे सामने आए कुछ टफ मोमेंट्स। हमारे पोएट बोलते हैं हमारे सामने आते हैं कुछ टफ मोमेंट्स, उनको हमने एक्सप्लोर किया, explored but did not test the call. लेकिन फिर भी हमने खुद से कोई सवाल नहीं किया कि कहीं ये जर्नी हमने गलत तो शुरू नहीं कर ली और आगे कौन-कौन से हर्डल्स आ सकते हैं। Did not test the call का मतलब ये है कि आगे क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ सकती है, हमने इस चीज़ का कोई भी अंदाज़ा नहीं लगाया, हम तो आगे बढ़ने लगे। आगे पॉइंट बोलते हैं the sun beat down to match our rage. सूरज गर्म था और हमें अपनी गर्मी से तपा रहा था, लेकिन उससे भी ज़्यादा गर्मी थी हमारे इरादों में, इसलिए हम आगे बढ़ते रहे। हम आगे बढ़ते रहे, अपनी प्रॉब्लम्स को एनालाइज नहीं किया और बस आगे बढ़ते रहे।
पोइट बोलता है I thought we stood it very well. हम उस प्रॉब्लम्स के खिलाफ बढ़िया लड़े, लेकिन अब आगे बड़ी कमाल की चीज़ होती है। सब बढ़िया चल रहा था, हम सारे लोग अपने साथ कॉपी और पेन लेकर आए थे, मतलब नोटबुक्स लेकर आए थे। Observed and put down copious notes. जो भी चीज़ें हमें रास्ते में दिख रही थी उन सबको नोट डाउन करने के लिए, हम जो कुछ भी ऑब्जर्व करते थे सबको नोट करने के लिए, चाहे उस यात्रा के दौरान हमें रास्ते में सांप दिखे या बकरी, हम किन चीज़ों को नोट डाउन कर रहे थे। On things peasant sold and bought, मतलब वो चीज़ें जिनको किसान खरीद रहे थे, बेच रहे थे, और रास्ते में सांप दिखे या goat. Three cities where a sage had taught. सबकी इंफॉर्मेशन, हर चीज़ की इंफॉर्मेशन हम अपनी नोटबुक्स में नोट करने में लगे थे। हमें उस जगह के बारे में ज़्यादा इंटरेस्ट था जानने में जहाँ पर एक महान साधु ने, सेज ने अपनी ज्ञान की बातें सिखाई थी लोगों को। ध्यान देना यहाँ पर क्या बोल रहा है पोएट, वो जगह के बारे में जानने में ज़्यादा इंटरेस्ट था बजाय कि इस बात को जानने के कि साधु ने क्या बात की थी, क्या सिखाया था। मतलब बेकार की चीज़ों में जिनका कोई मतलब नहीं है, ऐसी चीज़ों में इंसान को अपनी एनर्जी खर्च करने में ज़्यादा मज़ा आता है। खैर, जर्नी थोड़ा और आगे बढ़ती है, लेकिन असली प्रॉब्लम्स तो अब शुरू होने वाली थी हमारे बीच में। एक बड़ा रेगिस्तान आ गया और सबसे बड़ी चुनौती ये थी कि हम सबके बीच में एक बहस छिड़ गई कि कैसे इस रेगिस्तान को पार किया जाए और कैसे इस चुनौती का सामना किया जाए। इसी बहस में हमारा एक दोस्त था जो ग्रुप छोड़ गया, मतलब वो हमसे अलग हो गया। वो फ्रेंड हम में सबसे स्टाइलिश प्रोज लिखता था, मतलब ये कि हम में सबसे इंटेलिजेंट था, और उसके और हमारे ग्रुप के बीच में आर्ग्यूमेंट्स बढ़ने लगे, बहस होने लगी कि कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाए। और हमारा एक दोस्त जो हमसे अलग थिंकिंग रखता था वो हमारे ग्रुप से अलग हो गया। उसने अपने रास्ते को फॉलो किया और जैसा मैंने बताया क्योंकि वो इंटेलिजेंट था तो अपना रास्ता खुद बना सकता था। लाइफ की जर्नी में भी कुछ ऐसा ही होता है, चाहे कितने भी अच्छे दोस्त क्यों ना हो, इंटेलिजेंट दोस्त अपना रास्ता अलग खुद बना लेते हैं और ग्रुप टूटना शुरू हो जाता है, क्योंकि हम भूल जाते हैं कि ENTERPRISE तो हम सब ने साथ मिलकर शुरू किया था, तो फिर हम सारे अपना अपना रास्ता अलग क्यों बनाने लगे। यही तो बात है कि आप कितने भी टफ से टफ इरादे वाले लोगों के साथ में अपनी जर्नी शुरू कर लो दोस्तों, लेकिन जब आपका सामना होता है रियलिटी से तो सब कुछ धराशाही होने की संभावनाएं बढ़ जाती है। अगर आपका आइडियलिज्म यानी आदर्शवाद ज़रूरत से ज़्यादा है तो आपको समय-समय पर रियलिटी चेक करते रहना चाहिए।
यानी दूसरी स्टेज में जब इन लोगों के सामने प्रॉब्लम्स आना शुरू हुई तो एक बार इनको खुद से सवाल पूछना ज़रूरी था कि जिस रास्ते हम जा रहे हैं वहाँ पर हमें कुछ मिलेगा भी या नहीं। बस अंदर एक ज्वाला थी, आग थी, हमने उस प्रॉब्लम का सामना कर लिया और आगे बढ़ते रहे। वैसे मैं अपनी लाइफ का एग्जाम्पल दूँ तो इसी आइडियलिज्म में मैंने काफ़ी लोगों को आसपास कैफ़े शैफ़े खोलते हुए देखा है कि एक बार कैफ़े चल गया तो पैसा ही पैसा होगा।
पैसा ही पैसा होगा।
ऐसे में हम लोग भी बोलते हैं कि लेकिन ये कुछ और नहीं, बस उनका आइडियलिज्म होता है कि पहले ही वो ऐसा सोच लेते हैं कि ये चल गया तो ऐसा होगा, वो चल गया तो वैसा होगा।
मस्त प्लान है।
एक्चुअली इनकी हिस्ट्री में कभी किसी ने ऐसा काम किया नहीं होता और ये बस अपना ही कुछ बना लेते हैं, ख्याली पुलाव। इसलिए यहाँ पर पोएट इस कविता के थ्रू कहना चाहते हैं कि जिस दिन इनका ये आइडियलिज्म रियलिटी से टकराएगा तो सब कुछ धराशायी हो जाएगा, क्योंकि आप कितनी भी कोशिश कर लो, झूठा आदर्शवाद, ये झूठी आइडियलिस्टिक बातें ज़्यादा लंबे समय तक खड़ी नहीं रह सकती। ये आइडियलिज्म बड़ी बुरी चीज़ होती है, ये आपको हसीन सपने दिखाती है। जर्नी की शुरुआत में ठीक से तैयारी नहीं करने देता ये आइडियलिज्म, ठीक से रिसर्च नहीं करने देता कि मैं जो ये जर्नी शुरू करने जा रहा हूँ क्या वो इतनी आसान होगी जैसे मैं सोच रहा हूँ, और अगर प्रॉब्लम्स आई तो उसका मैं सामना कैसे करूँगा। 1989 में मेरे बड़ों ने मुझे बताया है कि एक कॉमेडी सीरियल चलता था मुंगेरी लाल के हसीन सपने, जिसमें मुंगेरी लाल एक ऑफिस क्लर्क होता है जो सपने देखता है दिन के टाइम पर। उन सपनों में ही वो जग जीत लेता है दोस्तों, लेकिन रियलिटी में उसने कुछ भी नहीं उखाड़ा होता, वो एक मामूली सा क्लर्क होता है। अब पोएट बोलता है कि कैसे वो लोग जर्नी के नेक्स्ट पड़ाव पर पहुँचे, नेक्स्ट लेवल पर पहुँचे। वहाँ पहुँचते ही हम लोगों पर दो बार अटैक हुआ और हम लोग अपना रास्ता भी भटक गए थे कि हम लोग कहाँ से आए थे और कहाँ को जाना है। क्योंकि ऐसा भी तो होता है कि जब आपका आइडियलिज्म खरा नहीं उतरता जो आपने सोचा है उस पर, तो आप एक दूसरे से लड़ाइयाँ करने लगते हो, एक दूसरे की इज्जत करना भूल जाते हो और अपना रास्ता भी भटक जाते हो। तो शुरू शुरू में जो इज्जत ये सारी चीज़ें बरकरार रहती है, वो आगे जाकर जब आपका आइडियलिज्म टूटता है रियलिटी से टकराने के बाद, तो इज्जत भी खाक में मिल जाती है, आप एक दूसरे की इज्जत करना भी भूल जाते हो। तो पहले तो सिर्फ एक आदमी ग्रुप छोड़कर गया था, अब तो एक पूरा जत्था, एक पूरा सेक्शन ग्रुप छोड़ने की बात कर रहा था। मतलब एक से ज़्यादा लोग ग्रुप छोड़कर जाने की बात करने लगे थे, लेकिन ग्रुप का लीडर हार नहीं मानता। उन लोगों के जाने के बावजूद भी उसे उम्मीद होती है कि मंजिल कहीं आसपास है, मंजिल कहीं आसपास है। He can smell the sea. ये जो वर्ड्स हैं ये हम सब में हौसला भरने का काम करते हैं, लेकिन हौसला देने के साथ साथ हमारी जर्नी को ख़राब करने वाला सेंटेंस भी यही होता है, क्योंकि इस तरह का अंधविश्वास कभी-कभी सही नहीं होता। पहले तो हम फिर भी चलते वक्त आसपास की चीज़ों को थोड़ा नोटिस तो कर रहे थे, लेकिन अब तो हमने अपनी आँख और कान एकदम ही बंद कर लिए, न जाने कहाँ चले जा रहे थे।
एक स्ट्रगलिंग क्राउड की तरह, एक ऐसा क्राउड जो बस चले जा रहा है, चले जा रहा है, भटक रहा है बस। अपने मन की आवाज़ को भी इग्नोर करते हुए आगे चले जा रहा था। हम में से कई लोग इतने थक चुके थे कि टूट गए थे और कई झुक चुके थे। और अब तक तो हम इस जर्नी से इतना परेशान हो गए थे कि बेसिक ज़रूरतों की चीज़ों के लिए भी मोहताज हो गए थे। मतलब हमारी बेसिक ज़रूरतें भी पूरी नहीं हो रही थी, लाइक सोप, साबुन की तरह जो बेसिक ज़रूरतें होती है ना। क्योंकि जब हमारे लीडर ने कहा कि मंजिल आसपास ही है तो हमने जर्नी को एंजॉय करना बिल्कुल ही बंद कर दिया, अंधों की तरह चलते गए और फाइनली जब हम अपने डेस्टिनेशन तक, अपने गोल तक पहुँचे तो हम में से किसी को भी नहीं पता था कि ये यात्रा हमने शुरू क्यों की थी और यहाँ आकर हमें क्या मिला, क्योंकि किसी के भी फेस पर खुशी नहीं थी, सबके मुंह उतर गए थे। क्योंकि वहाँ पहुँचने के बाद हमें एहसास हुआ कि हम जो यहाँ पर पहुँचे हैं हमने कुछ भी अनोखा या रेयर काम नहीं किया, क्योंकि ये सब तो पहले ही काफ़ी लोग अचीव कर चुके हैं जो आज हमने किया इस जर्नी को पूरा करके। इसलिए इससे तो अच्छा होता कि हम लोग घर पर रहते, कम से कम वहाँ पर हमें सेटिस्फेक्शन तो मिलता। दोस्तों ऐसा लगता है जैसे राइटर के मन में, दिल में कोई बात थी लंबे अरसे से जो दबी हुई थी इस पोएम को लिखते वक्त, जो इस पोएम को लिखते वक्त बाहर आ गई। कुछ क्रिटिक्स तो ऐसे हैं जो इस पोएम की तारीफ़ करते हैं, वहीं कुछ क्रिटिक्स बोलते हैं इस पोएम में निराशा है, क्योंकि अगर इंसान की, क्योंकि इंसान जब कोशिश करता है तो ये उसकी नियति है कि वो कभी हारेगा भी, कभी जीतेगा भी, इसलिए कोशिश करना छोड़ दे ये तो ज़रूरी नहीं। लेकिन यहाँ पर राइटर का वो कहना नहीं है कि आप कोशिश ही मत करो। यहाँ पर राइटर शायद ये कहना चाहते हैं कि हवाई किले मत बनाओ, पहले से ही ख्याली पुलाव मत बना लो कि ये कर लेंगे वो कर लेंगे। पहले रियलिटी चेक कर लो कि वहाँ पर जाते जाते हमें क्या क्या हर्डल्स आएगी। पहले ही आप जर्नी शुरू कर दो, बाद में हर्डल्स आएंगी तो आप उसको सहन नहीं कर पाओगे, शायद जर्नी को बीच में ही छोड़ दो। और दूसरी चीज़ ये कि डेस्टिनेशन से खूबसूरत है जर्नी, उसे एंजॉय करो, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डेस्टिनेशन पर जाकर उतनी खुशी नहीं होगी जितना जर्नी को एंजॉय करने में। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको कोई ना कोई वैल्यू मिली होगी। दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया तो मैं उम्मीद करता हूँ इस पोएम का मेन आइडिया और जो भी बातें मैंने कही आपको समझ में आई होगी। चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।